सभी केंद्रीय कर्मचारी पेंशन धारकों को मेरा एक बार फिर से नमस्कार। केंद्रीय कर्मचारियों के लिए पेंशन स्कीम के अंदर कुछ बदलाव किया है, तो आज अपनी वीडियो के माध्यम से आपको डिटेल से समझाते हैं। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं चैनल को, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजाइए ताकि गवर्नमेंट से रिलेटेड कर्मचारी से संबंधित पेंशन और संबंधित जितनी न्यूज आती है उसका नोटिफिकेशन आपके पास तुरंत पहुंचे। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। पेंशन स्कीम को लेके बड़ा बदलाव सामने आया है। अब केंद्र जो सरकारी कर्मचारी नेशनल पेंशन स्कीम एनपीएस और old pension scheme में किसी भी एक ऑप्शन को चुन पाएंगे। सीसीएस नियम 2021 के मुताबिक पेंशन जो नेशनल पेंशन स्कीम के तहत आने वाले कर्मचारी अपनी मृत्यु से पहले पुरानी जो नेशनल पेंशन स्कीम है और नेशनल पेंशन स्कीम के तहत जमा पेंशन कॉर्पस का फ़ायदा चुनने का विकल्प मिलेगा। हालांकि इस स्कीम का जो फ़ायदा उन परिवारों को मिलेगा जिनका सदस्य मर चुका है। सीसीएस रूल 2021 को 30 मार्च 2021 के गजट नोटिफिकेशन के जरिए नोटिफाई किया गया था। नियम के मुताबिक अगर कोई भी कर्मचारी इन दो विकल्पों में से किसी को भी चुनता है तो फिर उसकी नौकरी के पहले 15 वर्षों के लिए पुरानी पेंशन स्कीम के तहत लाभ दिया जाएगा। फिर से उसे 15 साल के बाद नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ डिफ़ॉल्ट के रूप में मिलेगा। सीसीएस नियम 2021 के मुताबिक एनपीएस के अंदर आने वाले सभी कर्मचारी और गवर्नमेंट जॉब में आने वाले नेशनल पेंशन स्कीम का लाभ पाने के लिए फॉर्म वन में एक ओलियन का इस्तेमाल करेगा। इस नियम के मुताबिक सरकारी कर्मचारी जो पहले से ही सरकारी जो नौकरी में है और एनपीएस के अंतर्गत आते हैं तो उन्हें जल्द ही फॉर्म टू में इस तरह के विकल्प को चुनना होगा। और director general of health service के ओर से 9 जून को एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया गया था। इसके अनुसार जो कर्मचारी पहले से सरकारी नौकरी में है तो एनपीएस के तहत कवर्ड में है और उन्हें फॉर्म टू में परिवार की डिटेल जानकारी देनी होगी। सेंट्रल रिकॉर्ड में सेव करने के लिए जरूरी है। Director general of health service में सभी को 11 जून के संबंध में अपना ऑफिस संबंधी डिवीजन में बताना को कहा गया है। एनपीएस के नियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत पारिवारिक पेंशन सरकारी कर्मचारियों के चुने गए ऑप्शन के अनुसार डिफॉल्ट ऑप्शन तो परिवार को एनपीएस के तहत उनको एक्यूमेंडियम पेंशन हेल्थ से लाभ मिलेगा, जिसके तहत डेथ ग्रेच्युटी लीव इनकैशमेंट और सीजीएसआरएस से लाभ और सीजीएसएच में जो सुविधाएं हैं और केंद्र सरकार के कर्मचारियों के साथ में वेतन आयोग के तहत सिफारिशों के मुताबिक सैलरी का भुगतान शामिल है। इस तरह केंद्रीय कर्मचारी की पेंशन के अंदर हेरफेर किया गया है। तो दोस्तों ये बहुत बड़ी लेटेस्ट अपडेट निकल कर सामने आई थी, तो I hope आप लोगों को बनाई वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये बनाई वीडियो पसंद आई इसे अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।